हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स देखिए, जैसे कि आपको पता ही है कि मार्केट में आम आने शुरू हो गए हैं, तो जो अभी हमारे यहाँ पर आम मिल रहा है वो ये वाला मिल रहा है, जो कि ये मैंगो शेक के लिए हम लोग यूज करते हैं। तो ये खाने में हल्का सा खट्टा होता है। तो चलिए आज मैं आपको इस आम से किस तरीके से आम पापड़ बना सकते हैं, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी भी होता है और बहुत ही ज़्यादा हाइजीन तरीके से हम इसको बनाएंगे। जैसे कि आपको पता ही है कि मार्केट में जो भी आम पापड़ वगैरह मिलते हैं उतने ही हाइजीन तरीके से वो नहीं बनाए जाते हैं और उनमें प्रिजर्वेटिव भी होता है। तो घर पर बनी हुई चीज़ें बहुत सही होती हैं, उसमें प्रिजर्वेटिव भी नहीं लगा होता है। तो घर पर आप बनाकर रख सकते हो और जब आपका मन करे तब आप इन्हें खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी के पास पहुंचती रहे। सो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये मैंने दो आम ले लिए हैं, तो इनको अच्छे तरीके से पहले आप धो लीजिएगा, फिर इनको पोंछ लीजिएगा। तो अभी हम इनको छील लेते हैं। तो अभी हमने यहाँ पर देखिए इन दोनों आमों को छील लेना है, फिर हम इसको पतला पतला इनको बारीक बारीक काट लेंगे। सो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमने सारे आम बारीक बारीक काट लिए हैं। तो अभी हम एक मिक्सी का जार ले लेते हैं और इसमें ये सारा जो हमने अभी ये पल्प निकाल कर रखा है, इसको हम मिक्सी के जार के अंदर हम इसको डाल देते हैं और इसको हम बिल्कुल बारीक होने तक इसको पीस लेंगे। और फ्रेंड्स, जिस तरीके से मैं आप बताऊंगी आपको कोई ज़्यादा झंझट इसमें नहीं लगेगा। और दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही है कि ये वाला जो आम होता है इसमें कोई रेशा नहीं होता है, मतलब कि इसमें कोई धागा नहीं होता है, तो आपको छानने की भी ज़रूरत नहीं है। तो बस हम यहाँ पर इसको बारीक सा पीस लेंगे, थोड़ा सा ज़्यादा पीस लेगा जिससे कि हमें इसको छानना ना पड़े। सो देखिए फ्रेंड्स, इसको बिल्कुल बारीक पीस लेना है जिससे कि इसके अंदर कोई भी रेशा ना रहे। तो आप देख सकते हो कि कितना ये बारीक पीस कर तैयार हो गया है। अभी हमने यहाँ पर एक ये भारी तले की कढ़ाई ले ली है, तो इसमें जो हमने ये पल्प तैयार किया है इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है। और अभी हमने यहाँ पर गैस जला दी है, गैस को बिल्कुल मंदा रखना है। तो अभी हमने जो कढ़ाई में पल्प किया है वो हमने गैस के ऊपर रख दिया है। तो अभी हम इसको धीरे धीरे करके इसको चलाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको बनने में आधा घंटा लग जाएगा, क्योंकि गैस हमें बिल्कुल मंदी ही रखनी है, क्योंकि नीचे से नहीं तो क्या होगा, अगर हम गैस को तेज़ कर देंगे तो जलने का डर रहेगा। तो आप इसको कंटिन्यूस चलाते रहिएगा, बीच बीच में थोड़ी बहुत देर के लिए आप छोड़ सकते हो। तो अभी हमने यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर चीनी डाल दी है। तो अभी हम इसको चलाते ही रहेंगे। तो जो ये हमारा पल्प है वो थोड़ा सा पतला हो जाएगा, क्योंकि चीनी यहाँ पर घुल रही है, तो वो थोड़ा सा यहाँ पर ये मेल्ट हो जाएगा। तो पूरी रेसिपी को बनने में यहाँ पर ये इसको गाढ़ा होने में 20 या 25 मिनट आपको लग जाएंगे। आप देख सकते हो कि जैसे कि ये चीनी डालने के बाद अभी ये कितना पतला है। तो गैस को मंदी ही रखना है। तो चलिए अभी हम यहाँ पर ये दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने ट्रे ले ली है, आप कोई प्लेट भी ले सकते हो और ये मैंने इको बेक का ये पेपर ले लिया है, तो जो कि मैं इसको इसके ऊपर सेट कर दूँगी। तो आप कोई प्लेट ले सकते हो और उसके ऊपर कोई ऑयल से उसकी ग्रीसिंग कर सकते हो। इस तरीके से यहाँ पर ये मैंने इको बेक का ये बटर पेपर ले लिया है, जिससे कि इसको निकालने में बहुत आसानी रहेगी, क्योंकि कई बार क्या होता है ये चिपक जाता है तो निकालने में थोड़ी सी सूखने के बाद परेशानी हो जाती है। तो अगर आप उस परेशानी से बचना चाहते हो तो इस तरीके से आप ये इको बेक का ये पेपर लगा सकते हो। और देख सकते हो फ्रेंड्स, ये अब ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और इसमें आपको बबल्स भी दिखाई दे रहे होंगे। तो अब ये छटकने लगा है, तो अभी हम इसको फिर से चलाते रहेंगे बीच बीच में। तो अभी कुछ इसमें चलिए मसाले भी डाल लेते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने नमक डाल दिया है और अभी मैंने यहाँ पर आधी चम्मच डाल दिया है ये चाट मसाला। तो इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, हल्का हल्का सा ये खट्टा खट्टा और चटपटा यहाँ पर ये बनने वाला है। हिमालय, ये जो मैंने सॉल्ट लिया है ये हिमालय वाला सॉल्ट लिया है, पिंक सॉल्ट। तो अपने घर में हम यही यूज करते हैं, इसका बहुत ही अच्छा स्वाद होता है और सेहत के लिए भी ये बहुत ही अच्छा होता है। फ्रेंड्स देख सकते हो कि अब ये पहले जैसा पतला नहीं रहा है, काफ़ी हद तक ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो अभी इसमें हम हल्का सा नींबू भी डाल देते हैं। वैसे तो ये जो आम है ये हल्के हल्के से खट्टे ही होते हैं, लेकिन फिर भी हमें इसमें थोड़ा सा नींबू डाल देते हैं, तो उससे ये आपका खट्टा खट्टा और चटपटा सा ये आम पापड़ बनकर तैयार हो जाएगा। तो अभी मैंने इन दोनों आम में सिर्फ आधा ही नींबू डाला है, इससे ज़्यादा आप भी मत डालिएगा। और बाकी अगर आपको ज़्यादा खट्टा खाना है तो फिर आप इसमें एक नींबू डाल सकते हो। तो अभी आप देख सकते हो कि 20-25 मिनट हमें हो गए हैं इसको चलाते चलाते, और इसकी क्वांटिटी भी पहले से काफ़ी कम हो गई है, यानी कि ये गाढ़ा होने लगा है। तो अभी इसमें आप देख सकते हो हल्का हल्का सा तार भी आना शुरू हो गया है। तो इसमें चाशनी नहीं लेनी है, लेकिन इस तरीके से आप फिंगर से आप एक बार देखोगे तो ये हल्का हल्का सा आपको चिपकता हुआ आपको दिखाई देगा। तो अभी हमने यहाँ पर गैस को बंद कर दिया है और इसको थोड़ी सी देर हम इसको ठंडा होने देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो हमारा आम पापड़ का ये जो पल्प है ये ठंडा हो गया है और अभी आप देख सकते हो उसकी कंसिस्टेंसी इतनी होनी चाहिए। और तो चलिए अभी हमने जो ये ट्रे तैयार करके रखी है, इसमें जो ये हमारा पल्प है इसको हम सारे को ट्रांसफ़र कर देंगे। तो मैं एक ही ट्रे में सारा ये बनाऊंगी। तो अभी इसको अब हम क्या करेंगे, इसको पतला पतला सा इसको फैला देना है चारों तरफ। तो फ्रेंड्स इसको सूखने में दो या तीन दिन लग जाते हैं, या तो आप इसे धूप में भी सुखा सकते हो, और अगर आप धूप में नहीं सुखाना चाहते हो तो आप पंखे के नीचे भी आप इसको सुखा सकते हो, तो वहाँ पर भी ये आराम से सूख जाता है। तो पंखे में अगर आप सुखाओगे तो दो या तीन दिन फिर ज़्यादा लग जाएंगे, बाकी धूप में तो थोड़ा सा जल्दी से सूख जाएगा। तो मैं जो सुखाने वाली हूँ वो कमरे में ही सुखाऊंगी पंखे के नीचे, क्योंकि हमारे यहाँ पर क्या है बंदर बहुत ज़्यादा आते हैं, तो इस वजह से मैं अपनी बालकनी में इसको नहीं रख पाऊँगी। तो कमरे के अंदर भी ये पंखे के नीचे आराम से सूख जाएगा। तो इस तरीके से आप देख रहे हो इसको पतला पतला सा इसको यहाँ पर ये फैला देना है।
सो देखिए फ्रेंड्स, अभी इसको 24 घंटे ही हुए हैं। इसी टाइम मैंने इसको कल ये बनाया था और आज देख सकते हो आप ये कितनी अच्छी तरीके से ये यहाँ पर ये सूख गया है और बिल्कुल भी चिपक भी नहीं रहा है और बिल्कुल आराम से ये बटर पेपर पर से ये उतर भी गया है। तो अगर आप बटर पेपर पर इस तरीके से बनाओगे तो बहुत ही आराम से ये निकल जाएगा। प्लेट पर भी आराम से निकल जाता है, लेकिन बटर पेपर पर ज़्यादा अच्छी तरीके से ये निकल जाता है। तो बहुत ही अच्छा सा ये हमारा आम पापड़ का आम पापड़ बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो आप जिस शेप में बनाना चाहते हो उस शेप में आप इसकी कटिंग कर कर आप इसे बना सकते हो और फिर आप इसे स्टोर कर कर भी रख सकते हो। तो ये काफ़ी टाइम तक चल सकता है, बिल्कुल भी ख़राब भी नहीं होने का है। तो बहुत ही अच्छा ये लगता है और आप बिल्कुल अच्छी तरीके से साफ़ सफाई से आप अपने घर पर बनाइएगा और अपने बच्चों को सभी को खिलाइएगा, सबको बहुत ही पसंद आएगा। तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये हमारा आम पापड़ बनकर तैयार हो गया है, जो कि बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं बना है और बहुत ही खाने में टेस्टी भी बना है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा छोटा सा वीडियो। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। Thanks for watching, bye bye. मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।